पाठ छह, सर्वनाम। नीचे दिए गए चित्र को ध्यान से देखिए और समझिए। रोहित और नमन मित्र हैं। वे एक साथ खेलते हैं। उनके माता-पिता भी उनसे खुश रहते हैं। रोहित अपने मित्रों की सदा मदद करता है। वह एक अच्छा बालक है। नमन पढ़ाई में होशियार है। वह कक्षा में प्रथम आता है। आपने देखा कि ऊपर दिए गए वाक्यों में रोहित तथा नमन के नाम बार-बार न लिखकर उनके स्थान पर कुछ अन्य शब्दों का प्रयोग किया गया है, जैसे वे, उनके, उनसे, अपने और वह। जिन शब्दों का प्रयोग संज्ञा के स्थान पर किया जाता है, वे शब्द सर्वनाम कहलाते हैं, जैसे मैं, हम, तुम, आप, यह, वह आदि। सर्वनाम का प्रयोग करने से भाषा सुंदर लगती है। संज्ञा की तरह ही इसमें भी एक वचन और बहुवचन होते हैं। कुछ सर्वनाम शब्द। एक वचन, बहुवचन। मैं, हम, यह, ये, इसे, इन्हें। एक वचन, बहुवचन। तुम, आप, वह, वे, उसे, उन्हें। सर्वनाम के भेद। पुरुषवाचक, निश्चयवाचक, अनिश्चयवाचक, प्रश्नवाचक, संबंधवाचक, निजवाचक। पुरुषवाचक, जो सर्वनाम बोलने वाले, सुनने वाले या किसी अन्य व्यक्ति का बोध कराते हैं, उन्हें पुरुषवाचक सर्वनाम कहते हैं। ये तीन प्रकार के होते हैं: उत्तम पुरुष, मध्यम पुरुष, अन्य पुरुष। उत्तम पुरुष, कहने वाला अपने लिए जिन शब्दों का प्रयोग करता है, उन्हें उत्तम पुरुष कहते हैं, जैसे हम, मेरा, हमारा। मध्यम पुरुष, जिससे बात की जाती है, उसके लिए जिस सर्वनाम का प्रयोग हो, उसे मध्यम पुरुष कहते हैं, जैसे तुम, तुम्हारा, तुम्हें, तुझे।
अन्य पुरुष। जिस व्यक्ति के बारे में बात की जाती है, उसे अन्य पुरुष कहते हैं, जैसे यह, वह, इनका, ये, वे। निश्चयवाचक। जिस सर्वनाम शब्द से निश्चित व्यक्ति या वस्तु का बोध हो, उसे निश्चयवाचक सर्वनाम कहते हैं, जैसे यह, ये, वह, वे। अनिश्चयवाचक। जिस सर्वनाम शब्द से किसी निश्चित व्यक्ति या वस्तु का बोध न हो, उसे अनिश्चयवाचक सर्वनाम कहते हैं, जैसे कोई, कुछ। प्रश्नवाचक। जिस सर्वनाम शब्द से किसी प्रश्न का बोध हो, उसे प्रश्नवाचक सर्वनाम कहते हैं, जैसे कौन, क्या, किसे। संबंधवाचक। जिस सर्वनाम शब्द से एक व्यक्ति या वस्तु का दूसरे से संबंध का पता चलता है, उसे संबंधवाचक सर्वनाम कहते हैं, जैसे जो सो, जहां वहां, जैसा वैसा। निजवाचक। जो सर्वनाम शब्द कर्ता के स्वयं के लिए प्रयुक्त होते हैं, उन्हें निजवाचक सर्वनाम कहते हैं, जैसे स्वयं, अपन आप आदि। आओ दोहराएं। संज्ञा के स्थान पर प्रयोग किए जाने वाले शब्दों को सर्वनाम कहते हैं। सर्वनाम के छह भेद होते हैं: पुरुषवाचक, निश्चयवाचक, अनिश्चयवाचक, प्रश्नवाचक, संबंधवाचक और निजवाचक।